Assalamualaikum, आज से हमारा Unit 2 स्टार्ट हो रहा है Unit 2 में Classwork में Hash19 जा रहा है Hash19 में Page No.20 Explain Page No.21 and 22 Bookwork ठीके यह काम आपको Book में करना है Homework में जा रहा है Page No.21 and 22 Bookwork Practice ठीके अब हम आजाते हैं Bookwork पे Page No.20 में मैं यहाँ पर Explain कर रही हूँ Page No.21 पे यह वही काम जा रहा है ठीके इसमें क्या करना है Question है इसका Topic है 100, 10s and 1s Unit 1 में हमने 2 Categories पढ़ी थी 10s and 1s की अब हम Unit 2 में 3 Categories पढ़ेंगे 100s, 10s and 1s ठीके जब 2 नंबर होते हैं तो वो 10s and 1s कहलाते हैं जब 3 नंबर होते हैं तो वो कहलाते हैं 100s, 10s and 1s Question है Count and Write Then Draw Beards on the Abacus ठीके सबसे फिला हमें Count करना है फिर Write करना है फिर Abacus में Beards Draw करना है ठीके कैसे अब यहां देखे आपके पास बनेवे हैं एपार्ट में एक बॉक्स बनावा है तीन बॉक्स बनेवे हैं ठीके ना तीन जो छोटे छोटे बॉक्से वो एक ही Categories कहलेंगे ठीके अब अगर सिर्फ यह दो होते तो क्या कहलाते हैं 10s और 1s अब यहां पर यह भी आ गया है 100, 10s and 1s 100 में कितने बॉक्से हैं 1 10s में कितने बॉक्से 1 और 1s में 1, 2 and 3 ठीके क्योंके यह अलग-अलग है इसलिए हमें असे अलग-अलग count करेंगे और यह एक साथ ही इतने सारे जो अंदर छोटे-छोटे box हैं उसे count नहीं करेंगे जो एक box बनावा है हैं उसे count करेंगे ठीके 100, 110, 3, 1s तो हम यहां के लिखेंगे 100, 110, 3, 1s यहां पर भी ऐसे ही लिखेंगे और यहां पर beats दो करेंगे 100 में कितने नंबर हैं? 1 तो हम यहां पर 1 beats दो करेंगे 1 beat दो करेंगे 10 में कितने हैं? 1 तो हम यहां पर 1 beat दो करेंगे 1s में कितने हैं? 3 तो हम यहां पर 3 beats दो करेंगे ठीक है इसी तरह आप B पे आएं B पे है 100 1 2 3 3 10s 1 2 3 4 5 6 7 7 1s तो हम यहां क्या लिखेंगे 100 1 2 3 3 10s and ठीक है अब यहां पर 100 3 10s and 7 1s तो हम यहां के लिखेंगे 100 3 10s 7 1s ठीक है 1s कितने है 7 तो हम यहां लिखेंगे 137 अब यहां पर हम बीड्स बिनाएंगे, 100 में कितने नमबर होंगे, कितने नमबर है, 1, तो हम यह 1 बीड बिनाएंगे, 10 में कितने नमबर है, 3, तो हम यह 3 बीड्स बिनाएंगे, 1 बिनाएंगे, 7 बिनाएंगे, ठिके, समझ आए आप सबको, ये एक पेज आपको बुक में ही क करना है ठीक है बाकि आप खुद करिएगा next page पर आते हैं page number 22 पर आते हैं इसमें आपको सिर्फ count करके numbers mention करने ठीक है कों सा hundred कितने हैं 10 कितने है और ones कितने हैं अब यहाँ देखें झाल झाल...